इस बार सुंबुल नॉमिनेट हुई है, प्लीज आप उसको वोट बत कीजेगा, मैं चाहता हूँ कि वो एविक्ट हो जाए, बाहर आ जाए, नहीं अभी जो कनवर्सेशन हुआ, सुंबुल समझ पाती है सब, लेकिन प्रोब्लम से भी इतनी सी है कि 18 साल मैंने उसको जिस तर कर पाएगी, अचा वो करना भी चाहती है, वो एक दो दिन उसका असर दिखता भी है, लेकिन फिर क्या होता है, फिर वो चारो तरफ से लाइन अप होके, बार बार उसको वही कनवर्सेशन, वही कनवर्सेशन, हम तुमारे हैं, ऐसा है, वैसा है, तो सीदी बारे 24 घंटे ज कर में, ये लोग उसका बहुत फाइदा उठा रहा है, और आप तो उस पूरे घर में, सबी लोग ये जानगा है, कि सुम्बल को डैवर्ट करना बहुत आसान चीज हो गया है, सब के लिए, और सब के लिए, वो मेंद एक वोर्ड बैंक बन गई है, लेकिन उसके बाफजू अगर फैन बने हैं, तो इमली की वज़ा से बने हैं, और उसके बाद वो स्टार, रविवार विद स्टार परिवार की वज़ा से, जहां उसको पूरी खुली छूरती, वो जो चाहे वो करे, और बिग बॉस का फॉर्मेट बिल्कुल अलग है, हम लोग ने चुकि कभी देखा रहा ना, मैंने कभी देखा था, तो मुझे भी यही लगा था कि बिग बॉस में लोग एक दूसरे के प्रती साजिश करते हैं, हटाते हैं, डराते हैं, आगे बढ़ते हैं, पर मुझे यह नहीं मालूम था कि मतलब आप ट्रॉफी के लिए किसी के करेक्टर असेजि क्या होता है, जब विकेंड का बार आता है, हर विकेंड के बार पर सिंबल तार्गेट होती है, और वो वहाँ सब सुन रही है, सुनने के बार यह बोलती नहीं है, वो उसको अजीब सा लग रहा है कि यह सब हो क्या रहा है मेरे आसपडोस, तो मेरे को अब लग रहा है कि की बात को आपको कह रहा हूं कि सुंबुल ने फर्स जे से लेकर आज तक अपने आपको क्लियर रखा है हर जगा उसने साफ साफ कहा है कि मेरा शालीन के साथ महज एक दोस्ती का रिष्टा है जो डेवन से कहती है आ रही आज तक उसी पर अड़ी हुई है अब एक बात बताई है आप हर वेक्ति का बाडी जिस्चर अलग होता है हर बच्चे की सोच अलग होती है मैं आपको पहले भी बोल चुका हूं कि सुंबुल का मैं सिंगल पैरेंट हूं तो मैं मा भी हूं उसकी बाप भी हूं तो उसके अंदर जो एक टश होता है जंडर का वो उसके अंदर नह होगे तो यह शार्द बहुत गलत होगी और उस दिन वीकेंड के वार पे जिस तरह से सारे घर वाले उसके पीछे पड़ गये थे मतलब करीब आदे घंटे कंटीन्यू एक लड़की को तार्गेट किया जा रहा था कि तुम हैसी हो, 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 बनला कुल मिलाकर सब एक तारगेट कर रहा है थी कि संबुल किसी तरह पैनिक हो, क्योंकि सबको वालू है, क और जिर्व वही कोशिश हो रही थी कि ये पैनिक होकर बोल दे कि हाँ ये है लेकिन मैं सेलूट करता हूँ अपनी बेटी को उसके पेशेंस को कि इतना होने के बाद भी प्रेशर होने के बाद भी वह अपनी बात प्याड़ी रही और लास्ट में इस पूरे सब्जेक्ट को अलग ही करना पड़ा कि ओके लेकिन हुआ क्या उसके बाद जैसे विकेंड का बार खतम होता है अगें फिर वही चल अब कैसे चर्टिफिकेशन दें में को समझ भी नहीं आ रहा हो सुंबल क्या करें अपने माथें पर लिख दे हर तरह से शालीन आके उसको क्लियर भी उसक से लेकर अभी तक एक 19 साल की लड़की से आप इतना घंडा क्यों रहे हो वह अपना गेम खेल रही है यह शानती से आप अपना गेम केलो उसके गलती यह ही है कि उसने आपको अपना मान लिया कि आपको याद हुगा किसी ने पूछा था शायद शेकर से बनने कि आपके दिल के जिगर के तुकड़े कौन है तो उसने बोला था शालीर और टीना तो उसने आज तक वह बात रखी हुई है तो आप लोगों सोचना चाहिए कि अगर उसने आपको अपने जिगर के देखिये उस बात को मैं बहुत किलियली बताना चाहता हूँ शायद लोगों को नहीं मालूमूगा विकेंड के वार के बाद मेरी तवियर बहुत जादा खराब हो गय थी मेरा ब्लेड पेशर बहुत हाई हो गया था और मैं आल लेडी मैं ब्लेड पेशर का पेशेंट और ही यह से बेटी बता रही है मुझे बिल्कुल भी पाता नहीं कि दावाईयों की वज़ा से मैं ब्लू अनकॉंशेस था मुझे साम में नहीं आ रहा था क्या हो रहा तो बेटी बता रही थी कि आप बार-बार संभू संभू बोल रहे थे तो दैन उसने मैंजर से बात कर कि किसी पी तरह से संबूल को बुला लो ताकि पापा उससे बार मिल ले पापा ठीक हो जाएंगे अब उनके बीच में क्या बात हुई मुझे कुछ भी नहीं पता उसके बाद वो पूरे 24 घंटे होने के बाद मैं आउस्पिटल में एडिमिट रहा और लगबग दीम बियोश किसी के हाल अपमें था आधा बोल रहा था आधा नहीं बोल पा रहा था उसके बाद अच susp़ारी मुझे मेरी बेटी कि उचने लाके mobile । अप पीसे बात करू और मैं उससे बात करी उसके बाद फिर मैं हॉस्पिटल में रहा मुझे कुछ भी नहीं पता जब मैंने थोड़ा जब नॉर्माल हुआ मैं उसके बाद मैंने देखा कि प्रोमो में मेरी आवाज आ रही है तो मैंने सानिया से पूछा बेटा क्या है तो बोले पापा जो आपने फोन पे बात की थी ये वो है उसके बाद मैं डिस्चार्ज होके आया घर जाके फिर मैंने पूरा एपिसोड देखा पूरा कन्विर्सेशन सुना उसके बाद मैंने सानिया से पूछा बेटा क्या है यही सब मैंने बोला है तो उसने बताया हाँ पापा फिर मुझे खुद बहुत अजीब लगा इस्पेशली दो शब्दों के लिए एक जो पर्टिकॉलर शब्द पे बहुत हाय तॉबा मची हुई है कि मुझे लात मार देना और एक और आउकात तो मैं एक बात तो कहूंगा कि बेटियां सबकी साजी होती है और मैं किसी बेटी के लिए इस तरह के शब्द सामाने वस्था में या नॉर्मल वस्था में तो नहीं बोल सकता और यदि आपको विश्वास ना हो तो आपने ध्यान दिया होगा इससे पहले मैं दो बार बिग बास में आया हूँ और दोनों बार मेरी आवास आप तक पहुची है पर इस बार मेरी आवास के साथ सब टाइटल चलना था क्यों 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 क्योंकि आवास मेरी क्लियर नहीं आ रही थी उन्होंने लिख लिख के बताया है कि मैं क्या बोल रहा हूं शायद आपको समझ में आ गया होगा क कि मैं उस वक्त किस हालत में था। और इन दो particular शब्दों के लिए मैं national TV पे या आपके सामने मैं उन दो शब्दों के लिए छहमा मंगता हूं क्योंकि मैं हमेशा women empowerment की बात करता हूं लड़कियों की बात करता हूं मेरी कवताओं में भी subject लड़किया ही होती है में बेटियों कभी सिखाया है unconsciously हो सकता है मेरे मुझे निकल गए हूं उसके लिए मैं छहमा मांगता हूं लेकिन एक बात और कहना चाहूंगा और especially टीना की मम्मी से देखिए एक मेरे शब्द से आप कितना आहात हुई आपकी आख से आसू निकले तो आपने कभी सोचा कि day one से लेकर आज तक मेरी बेटी के लिए टीना ने कौन कौन से शब्द इस्थमान नहीं किये कभी लगा आपको कि एक बंदा जो single parent है जो मा भी है बाप भी है उसके दिल पे क्या भीत रही होगी कम से कम आप बड़ा दिल दिखाकर एक बार मुझको फोन करके बोलती कि मेरी बेटी ऐसा बोल रही है उसके लिए छमा और मेरे एक शब्द से हाहा कार मज़ गया है तो यह तो मेरे को अपने आपको justify नहीं कर रहा हूँ कि यह शब्द बोलकर मैं उसको justify करूँ नहीं यह शब्द गलत है और मेरी शब्द कोश में यह शब्द नहीं थे unconscious हालत में मेरे साथ यह हुआ है उसके लिए मैं छमा मांगता हूँ लेकिन जिस तरह से आज भी इतना होने के बाद भी ऐपकी बेटी मेरी बेटी का ओल रही कि मैं इसका जीवण नरक कर दूंगी तो मेरे को लगता है कि मैं एक शब्द के लिए आके माफी मांग रहा हूँ तो आपको 50 दिन के हर माफी मांगना चाहिए हाँ मैं इसमें कहना चाहुँगए सबसे पहले तो मैं कलर्स का, एंडे मॉल का, बिग बॉस का और सल्मान खान का दिल से शुक्रिया आदा करता हूँ क्योंकि उन्होंने आउट आफ दे वे जाकर एक पिता की भावना को समझा और मुझे मौका दिया पर यह बायस होना नहीं है, क्योंकि उन्हें भी दिख रहा था कि एक 18 साल की लड़की अंदर आई है और वो बहुत कन्फ्यूज हो गई है क्योंकि जिस तरह से उन्हें ने उसके बारे में देखा था, इंबली में देखा था, इस्टार परिवार में देखा था, वो वही चाह रहे थे कि बैसी रड़की हमारे आए और धमाल मचाए लेकिन अंदर आने के बारे वो सारी चीज़े जो बदली है ना, और उसे जिस तरह से उसका जो पूरा करेक्टर चेंज होने लगा, तो उनको भी चिंता दी, कि बच्ची के बारे में इस तरह की चीज़े बाहर न जाएं, इसलिए उन्होंने मुझे चांस जिया अगर इस तरह की चीज़, मेरे खियाल से अगर किसी और के साथ भी होती, और उसके पैरेंट्स बोलते, रिक्वेस्ट करते, तो मुझे लगता है कि बिग बॉस इतने, क्या कह सकते हैं, कठोर नहीं हो सकते, कि वो चांस नहीं देते हैं, तो उसको चांस कभी नहीं, अगर उसे रिक्वेस्ट करते, तो बिग बॉस उनकी भी बात मानते, लेकिन वहाँ पे सारी चीज़े जो हो रही थी, वो सुंबुल के साथ हो गही थी, और रही बात तीना की, तो टीना बहुत experienced है, 15-20 साल का experience है उसको, और सुंबुल महस दो साल का experience है उसको, और और भी बहुत बहुत है उनने, मैंने टीना की मम्मी की पूरा conversation सुना है, कि मैंने गालियां बकी है, पता नहीं क्या क्या, तो देखे, मैडम मैं बता रहा हूं कि मैं उस प्रकति का इंसान ही नहीं हूं, क्योंकि हमने तो शाद बजपन से ही पढ़ा है कि यत्र नारी पूजनते, तत्र र देवन से लेकर, आज तक, अगर मेरी बेटी ने एक भी लव्ज किसी के भी बारे में कहा होता, या एक भी ऐसा शब्द जो शायद आपको बुरा लगता, एक भी शब्द आप बता दीजिए, मैं आपके चर्णों में लेड जाँगा, लेकिन आप मेरी बेटी के संस्कारों पर आवाज उठा रही है, तो कम से कम, पूरे एपिसोड, एक बात दिल से देखिए, और एक मा की तरह देखिए, फिर आप बताईए, फिर आप जो कहेंगी, वो मानने को तेग्यार हूँ संबल के बहुत सारे लगा है, फिर फिर अपिन गेम तो अच्छा लग रहा है, रही कुछ तन और से फोड़ा साइब तो हाँ, इस को इसा होगा है, अगे वाल इस्जा होगा, आम शार बात आप ता वह जाएका पिजिए पाशना पश्तर देखी है और हम इस चीज रहे है है और हम जाएका रहे है जिए कहा है? जिए भी मैं अच्छा पुछ चाहे है जो चाहिए पर एक जाएए कि परना चाहिए जो दोस्त वर्ड है वह जी बाते हैं उड़ए तो यह तो नॉम्मल सी बात है कि सब आँ जीतने आया हैं तो सब वही करेंगे जो उनको करना पड़ेगा जीतने के लिए तो मैं तो यही बोलूगी कि वहां पर जितने भी लोग है जिनको पना दोस्त पूर रहे हैं तो अपर अच्छी दोस नहीं है जो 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 यह बहुत अजीब लगा में को देखे कि अपी किछन में है but like अच्छा ही है साथ ही रिसंड़ी बहुत सारे कमें जा रहे हैं सोचल मेडिया पर लिसंड़ी पर बिकाऊचली प्र दाद भी रिसंड़ी बात थी अब जे सुन्में से तो बहुत सारे parents के बहुत सारे reactions आगे, कुछ कहना चाहोगी उसका लिए जी, मैं बसे ही कहूँगी कि अगर किसी parent का बच्चा किसी problem में हर तो बच्च कुछ भी करेगा उस बच्चे को उससे बचाने के लिए and पापा ने जो भी बोला, जो भी कहा वो सब सही था और एक बच्च करें ओड़ा किसी तो मुझे को दर्ती लगी जो है अगर पापा ने बोल रहे हूँ प्रिख भी किसी नो बच्च के लिए तो पापा ने चाहिए था मेरा ज़ा मेरा अनलत का तो वा ची अनलत थाे तो झाल नहीं रख हो राए कि आप मैं जनी यह अनलत अग मैं परफो पर चंछिव राए ना बाए लाए जो वो था थे माने चाहें यह अप नहीं copy का आप कार झाल अन इंप Recognle वे जब आपा सोग आरे थे तो I just did what I felt right तो बस इना ही गोलो में अजल हमने हमेशा से देखा ए सर अन्नाम आप दनों के लिए कि जब ही जब इवी बिग्वस में कहीना कहीन सभी के पैर्न्स को बिलाया जाता है कहा जाता है कि आप प्लीज आ सकते है वे जब इवी बिग्वस में इंट्राक्शन करने के लिए कहीना कहीना कहीनी डीवेट होता है कुछ पैर्मिली के साथ दुसरे पैरंस के साथ अगर आपको बनाया जाता है क्या आप जाना पसंद करेंगे और अगर जाते भी है तो किस तरीके से आपका इंट्राक्शन होगा और किसके पैरंस के साथ इंट्राक्शन करना पसंद करेंगे वेल ऐसा कुछ नहीं है ऐसी भी होती है कि पैरंस अप पैरंस सामने लिए वह एक समय होता है जहना मिलके नम बात कर सके तो आप किसी साथ नहीं अगर ऐसा कोई मौका आता है और सारे लोग आते हैं तो मैं इस्पेशली टीना की माद से तो दरूर इंट्राक्शन करना चाहूंगा और उनको बताना चाहूंगा कि शायद उन्होंने जो भी कहा है हो सकता है उनको मेरी बात सुनने के बाद अपनी गलती का एहसास हो आज जो वो मेरी बेटी के संसकारों पे आवाज उठा रही है तो मेरी बेटी के संसकार यही है कि आज पचास दिन के बाद इतना कुछ होने के बाद सब कुछ जानने के बाद उसने आज तक एक भी शब्द किसी के बारे में गलत नहीं बोला वो पैनिक भी हो गई उसके बावजूद भी उसके मुझे एक लवज नहीं निकला और जबकि मैं जो अपने आपको बहुत समझदार कहता हूँ सबको सिख्षा देता हूँ यह सब देखने के बाद मेरे शब्द गलत हो गए तो हैर साब बेटी कि उसको तो नहीं बदल पाया कोई लेकिन इस बुरे माहौल ने मतला अंकॉंशसली मुझे थोड़ा सा बदला और यह दो गलत शब्द निकले मेरे मुझे और उसके लिए तो मैं गिल्टी रहूंगा, no doubt विल्ल आप से जाना चाहेंगे I as a youngster Big Boss एक ऐसा घर है जसमें आप इतने दिन और इतने ही लोगों के साथ रहते हैं कही ना कही माइंड नहीं इतना बड़ाओ कर पाता है But you are saying that simple as you believe लेकिन कही लोगों के तवाला यह भी सुनने आरहा है जब जब हम जिस किसी से र्याक्शन ले रहे है She is AD, she's gonna understand that much यह रहे है Saath hi यह भी कही लगे निए लूगे शालेन के साथ जो इंटराक्शन लिखार है How much is this good to the viewers? And क्या कुछ आप कहना चाहोगे कि यह सब चीजे किपनी डिखानी चाहें किपनी नही गें किपनी नही गें किपनी अए तब नहीं नहीं आपको तीन चार मही ने गजारने आजाए तो इस अल्रेडी हाँ अप्य और मैं कभी भी ऐसे महाल में नहीं रहे इतना टॉक्सिसिटीग इतना लड़ाई इतना जग्ड़ा मैं देखती हो तो मुझे बुरा लगते है कि हो कि अवक इन रहा है तो वही देखे मुझे प्रॉड फिल होते कि at least मेरी बहन सर्वाइफ तो कह रहे है लेक एवन दो सब माइंड गेंग खेल रहे है इतना शातिर चल रहे है उनकी लाफ में भूआ होगा हमारे साथ नहीं होए परीदीग एक चीज़ और बुला चाहूँगा सबीवेची है हर वो चीज़ किया है जहां निगेटिवटी होती है पदा निकितना सुना होगा उसने हम लोग कभी भूके रहे लेकिन इनको मैंने कभी इस तरह से ख़डा नहीं किया किसी की सामने किये कुछ करें तो इनके अंदर negativity कभी आई नहीं, एक shared रहा है इनके साथ हमेशा और यही वज़ा है जो आज वो बिल्कुल सीरी सारी कि उसे negativity अपनी लाइब में देखी ही नहीं है तो अगर आप जो अब्दू से उसको आप compare करते हो तो compare age wise मत करिए कि अब्दू का experience बहुत extreme है उसने जो संघर्ष किया है उसके लिए तो हैर साफ उसको और symbol का संघर्ष अलग है तो उसके जीमन को थोड़ा सा सही लाइन पे लाने के लिए थोड़ा सा दुनिया से परिचे कराने के लिए बिग बॉस में ले गया था मैं उसको और लेके आया हूँ और वो सीख भी रही है और जब वो बहार आएगी वो सारे अपिसोड देखेगी तो शाइज जिन्दिकी को जादा सा समझ जाएगी लेकिन हाँ अभी थोड़ा सा up and downs चल रहा है पर मेरा सिर्फ यही था कि अगर आपको जीतना है आप अपनी लाइन बड़ी कीजिए नप लीज दूसरे के लाइन क्यों मिटाते हो और सम्बुलास तर गोई कर रही है सिर्फ अपनी लाइन बढ़ा रही है वो दूसरों के लाइन मिटा नही है तो जिस दिन यह लाइन बढ़ा करने का संखर सूने अजिन सम्बुल जीताएंगी मैं लड़ागी जगडे में मैं जाद हूँ मैं अपी को यह बालागी बढ़ाता है कि किसी से लड़ागी हो क्या करना है जो कि अधर फ्रेंदी होगा यह जो कि अधर में दूसरों अधर रही है आप से जानना चाहेंगे गेम के लिए लोग कितना कुछ किस-किस को टारगेट करते हैं क्योंकि हमने दो-तीन सवार जितने भी अब तर कर्टेस्टेंज आया उनको पूछा है कि सबसे गेम प्लानर को आन है तो इन अवे टीना या शालिन की ही बात आई है तेकि यह नो डाउट गेम प्लानर तो हैं दोनो और सबसे बड़ी बात यह लगती ही मेरे को कि आप एक साथ इतने चेहे लेके चल कैसे पाते हो मैंने तो ऐसे इंसान आस तक नहीं देखे मतलब आप इतना कुछ होने के बाद आप सुम्भूल के पास फिर जा रहे हो उसको फिर से आप सारी पुरानी चीजों का वास्ता दे रहे हो कि हमारा तीन का बॉंड है सुम्भूल कह रही है कि हमारा कोई बॉंड नहीं है उसके बावजूद आप टीना से प्लान कर रहे हो दैना बोला मैं पाच मेंट के लिए उसके पास जा रहा हूँ और आप टीना बात कर रहे है कि मैं उसका जीवन नहीं रख कर दूँगी मतलब एक गेम जीती है गेम जीतने में बुराई नहीं है लेकिन इस तरह से जीतना मेरे को नहीं लगता कि ये शायद कहीं भी आपके दिल को सुकून देगा और रही बात गौतम की तो नो डाउट गौतम के साथ भी बहुत गलत हुआ जिस तरह दे शालीन ने सौंधर रिया के साथ पहले बाते करी और उसका सारा महाल बनाया और उसके बाद उसको विक्टिमाइज किया देन गौतम और वो जुड़े उसके बाद शालीन ने वहाँ भी गेम खेला तो आज जो भी बाहर निकलेगा वो कहेगा वो ये बात उखर कहेगा वो अंदर भी कह रहे हैं सब लोग कि सब जानते हैं कि शालीन और टीना जो है बहुत बड़े गेम प्लानर है और दुर्भाग्य से मेरी बेटी उन्हें की दोनों के बीच पास गई हुजी गर का टुकड़ा सो कॉल्ड और आप वो शीर के पास बैठती है तो उनको दिक्कत होती है निमरित के पास बैठती है के तमाम फैन से ये बात शायद बोई पैरेंट नहीं कहेगा मैं कह रहा हूँ आज कि जिस तरह की चीज़े चल लई है मैं आप तमाम फैन से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि सुंबूल नॉमिनेशन में आई है और अगर आप उसको वास्तों में बहुत प्यार करते हैं तो प्लीज वोट मत किजिए मैं चाहता हूँ कि वो एविक्ट हो जाए बाहर आ जाए क्योंकि ये गेम की वज़ा से मैं अपनी बेटी नहीं खोना चाहता हूँ उसकी मासूमियत नहीं खोना चाहता हूँ At last मैं सुम्बुल के सारे फैन से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ मैं जानता हूँ कि आप उसको बहुत प्यार करते हूँ All over world से बेर पास phones आते हैं आप लोग बताते हो कि आप लोग उसको रोना देखते हो रोता वो देखते हो ताप भी रोते हो इस बार सुम्बुल नॉमिनेट हुई है प्लीज आप उसको वोट पत कीजेगा मैं चाहता हूँ कि वो अविक्ट हो जाए बाहर आ जाए क्योंकि मैं अपनी बेटी को इस तरह रोते हुए नहीं देख सकता मुझे लगा था कि मैं उसको जिन्दी की सिखाने के लिए वहां भेज रहा हूँ पर ऐसा नहो कि जिन्दी की सिखाने के चक्कर में हमारी बेटी कहीं खो जाए उसकी जो बबलीनेस थी उसका जो चहकना था वो सब खतम हो जाए तो मेरी एक रिक्वेस्ट है अगर आपको सही लगे हो सकता है मेरी बात आपको गलत लगे कल से फिर मैं आप लोग के निशाने पर आजाऊ कोई फरक नहीं पड़ता बस मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि सिंबुल को वोट मत कीजिए सिंबुल को बाहर आने दीजिए एक बार फिर हम उसके साथ बैठेंगे फिर उसके अंदर उस पुरानी वाली सिंबुल जगाएंगे और तब आप भी खुश हो जाएंगे और मैं भी क्योंकि यह गेम के लिए बापनी बेटी नहीं खोना चाहता है सरे काफ़ी सवाल संबुल भी बार बार अंदर पहर रहे हैं मुझे बाहर निकाल दो मुझे बाहर आना ने लेकिन कुछ Contestants ऐससे होते हैं कि कही न सकष्छों मदद करना चाहते हैं लीम कि अंधर भी को लगता है क Kyle की कि विर अब वी इन देना चाहता है कैंगो संभू जो बाहर आने की बात कर रहा है आप खुद देखिए ऊक browsers संभूल एक दिन लो हो गई थी हालकाशा उसने । आपने बले की द उसने इमेडियेट जब नॉमिनेशन टास्क चल ला था वहां पे खुल के बोला कि रहना नहीं चाहती है, यह है, वो है, क्या है यह, वो बोले ही दिरी में लो हो गई थी, आपसे बनी दिल की बाद शेयर करी, तो वो ऐसा नहीं कि वो बाहर आना चाहती है, वो बाहर नहीं आना चाहती है, लेकिन कहीं न कहीं वो अपने आपको बहुत अकेला महसूस कर रही है, और वहां पे रही बात अब उसका साथ देने की बात, तो ठीक है, वो जिसके बाद भी साथ लेने चाहती है, यह लोग उसक मेरे बीज का टॉपिक घुमी ये है तो बहु आप समझ सकते हो की टीना क्या कह रहे हैं और मैं क्या कहना चाहता हूं। आपको मेरी बाते साथ समझ में आ गई होंगी तो बस आप वेरी फिलिंग को समझे जो मैं कहना चाह रहा था बाकि उपरवाला सुंभूल के साथ है मुझे मालूम है कि वो कुछ भी नहीं करेगी तो भी पैरिस का टिकट जीत गई है और मुझे लग रहा है कि आगे सब अच्छा ही होगा